पॉलिटिक्स से लेकर अब सिनेमा इंडस्ट्री में भी nepotism घुस चुका है। आप सोचें पॉलिटिक्स में कहाँ, पॉलिटिक्स में भैया गांधी परिवार शुरुआत से सेंट्रल में पूरा अपना धौस जमा के बैठा हुआ है कई सालों से। इनफैक्ट जब से कांग्रेस का गठन हुआ तब से अब nepotism के ही चक्कर में कांग्रेस बर्बाद हुई है, मुझे किसी को बताने की ज़रूरत नहीं। और उसके बाद अब स्टेट की राजनीति देखें, उत्तर प्रदेश की बात करूँ स्पेसिफिकली, तो हमारी सपा अब बसपा भी वही करना चाहती है, जैसे मायावती अपने किसी भतीजे वतीजे को उतारना चाहती हैं, मतलब उस तरीके से। और हर आदमी चाहे पार्टी में हो चाहे इंडस्ट्री में, सब जानते हैं कि हमें मतलब पार्टी वालों को ही, जैसे पार्टी के कोई बाहर कार्यकर्ता है तो आप लोग मुझसे एग्री करेंगे, कार्यकर्ता भी एक तरीके से जानते हैं कि कभी भी पार्टी का वो पद जो एक डिजर्विंग कैंडिडेट को मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा, वो हमेशा पार्टी के फैमिली के पास ही रहेगा या फैमिली की पार्टी, एक ही बात हुई। लेकिन दोनों चीज़ों में, इंडस्ट्री की, बॉलीवुड की अगर हम nepotism की बात करें और पॉलिटिक्स की बात करें, दोनों में आपको एक चीज़ कॉमन रहेगी, जो जनता होती है, जो आम जनता होती है, उसको कभी इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसको दिखता है टैलेंट, लीडरशिप और नेचुरल रियलिज्म। जितना जेन्युइन आदमी है उतना उसको नज़र आता है, जनता को सब नज़र आता है। आप कितना भी सलमान, शाहरुख, ये जितने बड़े बड़े खान, कपूर उठा के देख लेंगे, जनता को हमेशा पसंद आएंगे मनोज बाजपेयी, पंकज त्रिपाठी, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, राजकुमार राव, Sushant Singh Rajput, मतलब हर वो ऐसा कैरेक्टर जिसने अपनी जान डाल दी है उस चीज़ को रियल दिखाने में। मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बताना चाहता हूँ और आप अगर एग्री करते हैं तो कमेंट बताइएगा। अगर एक जगह अगर क्राउड इकट्ठा होता है और बड़े बड़े स्टार्स खड़े हैं वहाँ पे, लेकिन अगर वहाँ पे नेचुरल जो जेन्युइन ऑडियंस ही नहीं कि जो खाली हाई क्लास आया हुआ है, अगर वहाँ पे कोई पंकज त्रिपाठी आ जाए अपने कालीन भैया वाले अवतार में आ जाए अगर, या मनोज बाजपेयी आ जाए, नवाजुद्दीन सिद्दीकी आ जाए, राजकुमार राव आ जाए, ऐसे मतलब ये लोग आ जाएँ, तो जो जनता का शोर होगा ना, उन लोगों को शर्म आ जाएगी बड़े स्टार्स को कि इनके सामने तो हम कुछ भी नहीं है। जनता जानती है कि उसको किसकी तरफ झुकना है। तो अब मैं यहाँ पे बॉलीवुड को, उन लोगों को स्पेसिफिकली मैं एक सजेशन देना चाहता हूँ, अगर मेरी वीडियो पहुँच जाए तो, मुझे नहीं पता कितने लोग देखते होंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ जनता की रिस्पॉन्सिबिलिटी को उन तक पहुँचाइए। कुछ ही तरीके हैं कि आप इस चीज़ से निपट सकते हैं, क्योंकि जनरली आप भेड़ चाल करके नहीं निपट सकते कि इनके बीच रह भी लें और ऊपर भी आ जाएं, ऐसा नहीं हो सकता। जैसे कांग्रेस से लोग तंग आ गए थे तो भाजपा आई ना आई, गांधी परिवार से तंग आ गए थे तो मोदी जी आए। उसी तरीके से ये खान, कपूर, इन लोगों से अगर आप तंग आए हैं तो आपको एक अपना अलग गुट बनाना पड़ेगा, क्योंकि इनका है, ये लोग कभी चलने नहीं देते। अब जैसे क्या, कुछ सक्सेसफुल एक्टर्स होते हैं जो पैसा कमाने के बाद अपनी खुद का प्रोडक्शन हाउस खोल लेते हैं, या फिर बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस से ऐसे जुड़े रहते हैं कि उन्हें कभी किसी की दिक्कत नहीं होती। जैसे Kangana Ranaut, उनका खुद का प्रोडक्शन हाउस है, मूवी प्रोड्यूस करती हैं, डायरेक्ट करती हैं, सब कुछ खुद करती हैं, एक्टर्स भी बहुत अच्छी हैं, उन्हें कभी भविष्य में दिक्कत नहीं होगी, इसलिए वो सब पे दहाड़ दहाड़ के बोलती हैं।
उसी तरीके से जो एक्टर्स, तो जो लोग रियल एक्टर्स हैं, जो इन सब चीज़ों में भेदभाव नहीं करना चाहते, जो अपना कमाना खाना चाहते हैं, जो जनता को एंटरटेन करना चाहते हैं बिना nepotism के चक्कर में पड़े, और अगर कभी शिकार बने हैं तो उन्हें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि हम उस लॉबी को सपोर्ट करें, मजबूत बनाने की पूरी कोशिश करें। और वो लॉबी, जैसे फॉर एग्जांपल Kangana Ranaut का प्रोडक्शन हाउस है, वो ये इंश्योर करें कि उन एक्टर्स को काम मिले किसी ना किसी तरीके से जिनको nepotism वाली लॉबी इग्नोर कर रही है, इंसल्ट कर रही है, हमेशा एक बड़े ग्रुप से उसको लेफ्ट आउट फील कराने की कोशिश कर रही है। अगर आप ऐसा करेंगे, और जनता हमेशा, चाहे जिसकी पिक्चर है, जनता डिसाइड करती है कि टैलेंट ही वर्क करे। सलमान खान की पिक्चर ने चाहे जितना भी कमा ले, सलमान खान की वो रिस्पेक्ट नहीं है जो आज की डेट में मनोज वाजपेयी, पंकज त्रिपाठी, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, ये जितने के भी, इनफैक्ट दिल से देखें जिस तरीके से सलमान खान अभी एक्सपोज हो रहे हैं हर प्लेटफॉर्म पे, और कितने लोगों ने फैंस ने अनफॉलो भी कर दिया है वगैरह वगैरह, इससे ये भी लग रहा है कि Sushant Singh Rajput की फ़ैन फॉलोइंग दिल से कहीं गुना ज़्यादा है, रिस्पेक्ट कहीं गुना ज़्यादा है। जो आदमी आपकी डेट में दुनिया में नहीं है, उसकी फ़ैन फॉलोइंग सलमान खान से कहीं गुना ज़्यादा है। तो सलमान खान को शर्म आनी चाहिए अगर उनका एक परसेंट भी हाथ है इस लड़के की सुसाइड में। बिल्कुल शर्म आनी चाहिए इस nepotism से भरी हुई बॉलीवुड को। मैं चाहता हूँ कि मेरे इस तरीके को चाहे उसमें इनोवेशन करके, चाहे उसमें कुछ फेर बदल करके, जो आप करना चाहें करें। मैं चाहता हूँ एक गुट ऐसा भी बने जो उनको टक्कर दे, जो उन लोगों को नौकरी दे, जो उन लोगों को काम दे, जो उनका शिकार बन चुके हैं, ताकि फिर कोई आदमी किसी भी तरीके से अपने आप को एक इंडस्ट्री का हिस्सा ना समझ के, लेफ्ट ओवर फील ना करके कोई गलत कदम लेने पे मजबूर हो जाए। बाकी जनता पे छोड़ दीजिए, जनता डिसाइड करेगी कि किसको बॉयकॉट करना है। और आने वाले समय में मैं गारंटी दे रहा हूँ 2020 के अंत तक और 2021 से शुरू हो जाएगा अब ये दौर कि जो लोग nepotism का शिकार बनाने में अपने आप को नेता बनते हैं ना कि हमारे पास बहुत पैसा, बहुत पावर, बहुत फेम है, खान और कपूर और करण जौहर, इन लोगों को जो जलीलियत महसूस होने वाली है, इनको एहसास हो जाएगा कि इन्होंने कितनी बड़ी गलती की। और Sushant Singh Rajput एक एग्जाम्पल बनने वाला है। जय हिंद, वंदे मातरम।